नमस्कार, मैं हूँ धर्मेंद्र, आप देख रहे हैं online news india. झारखंड की सरकार ने एक बिल पास किया है, मॉब लिंचिंग करने वालों को अब उम्र कैद की सजा का प्रावधान, वो बिल पास हो गया है। देखिए किस तरह से झारखंड से, और न केवल झारखंड से बल्कि देश भर से, झारखंड में तबरेज को हम नहीं भूल सकते, कैसे तबरेज को जो है वो जय श्री राम के नारे, जय हनुमान के नारे लगवाने के नाम पर मारा गया, भीड़ ने उसको खंबे से बांध करके मार दिया। इसी तरह से देश भर के अंदर हमने देखा है, पिछले पांच छह सात साल का आप इतिहास उठा करके देख लीजिए, खबरें उठा करके देख लीजिए, कैसे अनगिनत लोगों को जो है वो मौत के घाट उतार दिया गया। लेकिन अब झारखंड की सरकार ने इसको लेकर के कानून बनाया है। खबर आप देखिए, न्यूज 18 की खबर है, मॉब लिंचिंग के खिलाफ झारखंड विधानसभा ने पास किया बिल, हिंसा करने वालों को हो सकती है उम्र कैद। उम्र कैद तक का प्रावधान दिया है और लाखों रुपए का जुर्माना भी हो सकता है। देखिए झारखंड के अंदर जो है वो हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री हैं, कांग्रेस के गठबंधन की सरकार चल रही है और झारखंड में जब ये बिल पास हुआ, कल के रोज ये बिल पास हुआ है और कल ही राहुल गांधी ने सुबह सुबह एक ट्वीट किया। ये राहुल गांधी का ट्वीट आप देखिए, 21 दिसंबर को 11 बजे उन्होंने ट्वीट किया है। 2014 से पहले लिंचिंग शब्द सुनने में भी नहीं आता था। ये वो कह रहे हैं कि 2014 से पहले जो है ये शब्द सुनने में नहीं आता था और झारखंड की सरकार ने लिंचिंग को लेकर के, मॉब लिंचिंग को लेकर के कानून पास किया है। अब जरा इस खबर में जो है वो आप अंत तक जरूर देखिए किस तरह से इस कानून को लेकर के बीजेपी कह रही है कि ये काला कानून है, काला अध्याय है। बीजेपी इस बात को कह रही है। बताइए, किसी इंसान की जान बचाने के लिए सरकार अगर कोई अच्छा काम कर रही है कि अगर किसी को कोई मारेगा तो हम उसको सजा देंगे, यह सरकार कानून लेकर के आई है और बीजेपी कह रही है कि काला अध्याय है। क्यों बीजेपी ने जो इस पर सवाल उठाए वो आपको बताएंगे और किस तरह से जो है इस कानून के तहत सजा मिलेगी, कैसे सजा मिलेगी, कितने लाख रुपए का जुर्माना होगा, सारी बातें आपको तफसील से बताएंगे। आप अंत तक इस खबर को जरूर देखिए। देखिए इस खबर में आगे लिखा है कि झारखंड में हेमंत सोरेन की सरकार मॉब लिंचिंग घटनाओं को रोकने के लिए मॉब लिंचिंग रोकथाम विधेयक पास कर दिया है। बताया जाता है कि झारखंड विधेयक 2021 के अनुसार तैयार मसौदे के अनुसार मॉब लिंचिंग के दोषी को सश्रम आजीवन कारावास और 25 लाख रुपए का जुर्माना हो सकेगा। सश्रम का मतलब यह होता है कि कठोर दंड के साथ में उसको उम्र कैद और 25 लाख रुपए का जुर्माना। देखिए बड़ा जो है वो एक ऐसा कानून बनाया जिसकी जरूरत थी, एक कानून ऐसा बनाया है जिसके लिए जो है वो लोगों की लगातार मांगे आ रही थी, लोग लगातार मांग उठा रहे थे कि मॉब लिंचिंग को रोकने के लिए कोई घेर करके भीड़ जो है वो इंसानों की हत्या कर दे रही है, मर्डर कर दे रही है, उनको कुचल करके पीट पीट करके लाठी डंडों से मार दे रही है, तो आखिरकार उसके लिए कोई कानून आना चाहिए। और ये कानून ऐसा आया है वाकई जो है इससे मॉब लिंचिंग की घटनाओं को रोकने में जो है वो मदद मिलेगी।
अब देखिए किस तरह से कानून जो है वो काम करेगा, कैसे इस कानून में प्रावधान क्या है वो आपको थोड़ा गहराई से बताते ताकि आपको पता चले कि कैसे जो है वो जो मॉब लिंचिंग करने वाले जो अपने आप को एक धर्म विशेष के ठेकेदार मानते हैं और ये जो ये दावा करते हैं कि हम केवल अब इस देश में वही धर्म के लोग रहेंगे, उनको अंदर जो है कैसे खौफ पैदा होगा। ये देखिए इस कानून के अंदर क्या लिखा है। इसमें लिखा है कि मॉब लिंचिंग के दोषी को सश्रम आजीवन कारावास होगा, 25 लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। इसके तहत दो या दो से अधिक व्यक्तियों के समूह द्वारा धर्म, वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान, भाषा, आहार, व्यवहार, लैंगिक, राजनीतिक संबद्धता, नस्ल या अन्य आधार पर किसी को भी लिंच करने के लिए भीड़ को उकसाने का आरोप सिद्ध होने पर इसके तहत सजा मिल सकती है। कोई भी व्यक्ति किसी भी तरह से किसी की भाषा को लेकर के, धर्म को लेकर के, खाने पीने को लेकर के, उसके पहनावे को लेकर के, किसी भी राजनीतिक सोच को लेकर के, किसी भी तरह से अगर किसी भीड़ ने किसी व्यक्ति को मारा, अगर किसी व्यक्ति ने किसी भीड़ को उकसाने का काम किया, उन सबको जो है सजा मिलेगी। सोच करके देखिए कैसे जो है वो खुलेआम कह दिया जाता है। अभी अभी एक बयान आया था, उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री हैं, उनका बयान आया था केशव प्रसाद मौर्य का कि जाली टोपी वाले, लुंगी वाले वो अपराधी होते हैं। मतलब एक भीड़ को जो है, एक समाज को, एक धर्म विशेष के लिए, मुसलमानों के लिए जो है वो ऐसा बनाया जा रहा, आक्रोशित, उनके अंदर नफरत भरी जा रही है कि देखिए वो जाली टोपी वाले, वो लुंगी वाले, प्रधानमंत्री तक ने कह दिया था कि हम कपड़ों से पहचान कर लेते हैं। यानी सबको ही लगा हुआ है कि कैसे जो है वो एक समुदाय विशेष के प्रति जो है वो नफरत पैदा कर दी जाए और लोग जो है फिर अपने आप उनको कुचल करके मार दे, लोग उनको अपने आप लाठी डंडों से मार दे, ये सब कुछ है। लेकिन इसके तहत ये सब कुछ हुआ है कि अगर कोई भीड़ को उकसाने का भी काम करेगा तो उसके ऊपर भी कानून जो है लागू होगा। अब इसमें कैसे हुआ है देखिए आप, कैसे साल दर साल जो है वो कानून की सजा जो है वो बढ़ती है। इसमें इसके तहत लिंचिंग का अपराध सिद्ध होने पर शुरुआत में एक साल का कारावास, एक साल की सजा होगी, कैद होगी। वहीं पर इसे बढ़ाकर के तीन साल तक भी किया जा सकता है। इसके बिल के तहत जुर्माना राशि में एक लाख से तीन लाख रुपए तक की जुर्माना हो सकता है। शुरुआत में जो है जब इसका किसी को पकड़ा जाएगा तो उसको जो है एक साल की सजा या तीन साल तक की सजा, एक लाख रुपए से तीन लाख रुपए तक का जो है उस पर जुर्माना लग सकता है। इसके बाद में दोषी का कृत्य सामान्य से ज्यादा होने पर जुर्माना तीन से पांच लाख और एक से दस वर्ष तक की सजा हो सकती है। यानी अगर किसी ने घिनौना काम किया है तो फिर उसके लिए जो है वो तीन से पांच लाख रुपए तक का जो है जुर्माना लग सकता है और सजा भी एक से बढ़ाकर के दस साल तक हो सकती है। वहीं लिंचिंग के दौरान पीड़ित व्यक्ति की मौत होने पर सश्रम आजीवन कारावास के साथ में पांच लाख रुपए तक का जुर्माना देना होगा। कि बता दें कि जुर्माने की राशि जो है वो 25 लाख रुपए तक बढ़ाई जा सकती है। देखिए इस बात को समझने की कोशिश कीजिए, आसान भाषा में आपको समझाते हैं।
मान लीजिए किसी भीड़ ने जो है वो किसी व्यक्ति को मारने का काम किया, अगर सामान्य तरीके से मारा उसको, मतलब ज्यादा मारा नहीं है, मारना तो खैर क्या ही सामान्य होगा, मारना अपने आप में जो है एक गलत है, दुखद है और वह कभी सामान्य हो नहीं सकता। अगर किसी भीड़ ने उसको मारा है, मामूली मार करके उसको छोड़ दिया, तो भी उसको एक साल की सजा हो सकती है, एक लाख रुपए का जुर्माना हो सकता है। अगर ज्यादा मारा है तो उसकी सजा को तीन साल तक किया जा सकता है, जुर्माने को भी तीन लाख से तक किया जा सकता है। अगर उस व्यक्ति को बहुत बुरी तरीके से मारा है तो उसकी सजा जो है वो दस साल तक जा सकती है और जुर्माने की रकम जो है वो भी तीन से पांच लाख, दस लाख रुपए तक हो सकती है। अगर मारे गए व्यक्ति की, जिसको मारा गया, जिसको पीटा गया है, उसकी अगर मौत हो जाती तो फिर आपको जो है वो उम्र भर के लिए कैद होगी, उम्र कैद होगी आपकी। और उम्र कैद भी कोई आसान नहीं होगी। उम्र कैद भी दो तरीके की होती है, एक तो उम्र कैद सामान्य होना और एक उम्र कैद में आपको कठोर दंड मिलना, यानी जेल में भी आपको आसानी से जो है वो नहीं रखा जाएगा, जेल में भी आपको कठोर वहां पर काम करना होगा। जो भी वहां पर कैदी रहते हैं उन कैदियों से भी जो है एक तो सामान्य काम लेना, सामान्य काम करवाया जाता है, किसी को आटा जो है वो गूंदने का काम दे दिया, किसी को जो है वो पार्क में घास काटने का काम दे दिया, झाड़ू लगाने का काम दे दिया। लेकिन किसी को जो है जब कठोर वहां पर जो है वो कारावास मिलता है तो फिर उससे कठोर काम करवाया जाता है, उससे ज्यादा घंटे काम करवाया जाता है, वो वहां पर जो है उम्र कैद में उसका होगा और जुर्माने की राशि जो है पच्चीस लाख रुपए तक बढ़ सकती है। तो ये जो है वो पूरा कानून है, लेकिन बीजेपी इस कानून को लेकर के जो है विरोध कर रही है। बीजेपी कह रही है कि काला अध्याय, बीजेपी ने बताया सरकार का काला अध्याय। बीजेपी विधायक अमित मंडल ने कहा कि सरकार का यह काला अध्याय पूरे झारखंड में लिखा जाएगा। उन्होंने इसे तैयार करने वाले अधिकारियों की मंशा पर भी सवाल उठाया। बीजेपी विधायक ने कहा कि इस, इसमें भीड़ को अंग्रेजी में मोब लिखा है। अब बताइए, कहने के लिए कुछ नहीं है लेकिन विरोध करना है। भीड़ को जो है वो अंग्रेजी में मोब लिखा है। इसके बारे में कहा गया कि दो या दो से अधिक व्यक्ति, दो व्यक्तियों को मोब लिखा गया है। यह सरकार को खुश करने के लिए आईएएस अधिकारियों का कारनामा है। मतलब कुछ नहीं है, फर्जीवाड़ा है, लेकिन जबरदस्ती एक अच्छा कानून बना है, उसको जो है आप बता रहे हैं कि काला अध्याय है। अब जो है कांग्रेस की जो विधायक है ये कह रहे हैं कि उम्र कैद की जगह पर फांसी की मांग। वो कह रहे हैं कि उम्र कैद नहीं बल्कि फांसी की दीजिए आप इनको, जो भी लिंचिंग करता है उसको फांसी होनी चाहिए। यह कांग्रेस की विधायिका है दीपिका सिंह पांडे और उन्होंने कहा है कि इसकी बजाय जो है वो फांसी होनी चाहिए। देखिए सोच करके देखिए, अलग-अलग राज्य हैं, कहीं पर बीजेपी की डबल इंजन की सरकार है मध्य प्रदेश के अंदर, उत्तर प्रदेश के अंदर, हरियाणा के अंदर, और वहां पर कानून क्या बनते हैं? वहां पर कानून बनते हैं गोकशी को लेकर के, वहां पर कानून बनते हैं गोधन को लेकर के। देखिए गाय को लेकर के किसी की आपत्ति हो सकती, किसी की आपत्ति नहीं हो सकती। गाय जो है वो एक धर्म विशेष के लिए पूजनीय है, लोग उसको पूजते हैं, लेकिन एक धर्म विशेष के लिए नहीं है। लेकिन एक सरकार के तौर पर, एक मुख्यमंत्री के तौर पर किसी भी मुख्यमंत्री का कोई अपना निजी धर्म नहीं होता है, वो धर्मनिरपेक्ष है और उसकी प्राथमिकता पशुओं से पहले जो है उसके आम नागरिक होने चाहिए। और यहां पर झारखंड की सरकार, हेमंत सोरेन की सरकार जो है वो दिख रही है कि उनकी प्राथमिकता में पहले इंसान है, उसके बाद में उसके पशु पक्षी सब कुछ उसके लिए फिर आते हैं। तो सोच करके देखिए कैसा जो है वो शानदार यहां पर ये कानून बना है। लेकिन सवाल यह है कि हेमंत सोरेन की सरकार ने, कांग्रेस के गठबंधन की यहाँ पर जो सरकार चल रही है, क्या वो सरकार इस कानून को उसी तरह से इंप्लीमेंट भी करवा पाएगी, लागू भी करवा पाएगी जिस तरह से लिखा गया है? अगर लागू हुआ तो आप यकीन मान करके चलिए, जो मॉब लिंचिंग की जो घटनाएँ लगातार बढ़ रही हैं उनमें भारी गिरावट हो आएगी और खास करके एक धर्म विशेष के लोग, मुसलमानों के लिए यह कानून जो है एक वरदान बन सकता है, एक नए कानूनी हथियार के तौर पर जो है वो मुसलमान इस कानून को अब देखेंगे। बहरहाल आपकी राय क्या है जिस तरह से मॉब लिंचिंग को लेकर के कानून बनाया गया है झारखंड की सरकार की तरफ से, क्या आपको लग रहा है कि जरूरी था? क्या आपको लग रहा है कि इसमें उम्र कैद की जगह पर फांसी होनी चाहिए थी, या आपको लग रहा है बीजेपी की तरह से यह काला अध्याय है? आपकी राय क्या है? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news India subscribe करें, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाएं ताकि जैसे वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।